मसर और सरसों के भाव में चार सौ रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी, ज़बरदस्त बढ़ोतरी की है। किसान दिल्ली की सीमा पर एमएसपी की गारंटी व तीनों कानून वापसी को लेकर पिछले दस महीनों से धरनों पर बैठे हैं। इसी बीच केंद्र सरकार ने अगले सीजन रबी, जिसमें लोग जिसे हाड़ी का नाम भी दे देते हैं, उसका एमएसपी यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य में बढ़ोतरी करते हुए किसानों को यह आश्वासन देने की कोशिश की है कि एमएसपी ख़त्म नहीं की जाएगी। जिन फसलों की एमएसपी बढ़ाई गई है उनमें गेहूं यानी कि कणक, ज्वार, बाजरा, छोले यानी कि चना की फसल, मसर, कैनोला, सरसों और कुसुम के फूल शामिल हैं। सात नौ इक्कीस को मंगलवार को केंद्रीय कैबिनेट की एक बैठक हुई, जिसमें इन फसलों के भाव एमएसपी न्यूनतम समर्थन मूल्य में वृद्धि पर सभी ने सहमति का फैसला लिया। इस मीटिंग में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी शामिल थे, जिसकी जानकारी केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल की तरफ से दी गई। इन फसलों में सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी चार सौ रुपये प्रति क्विंटल मसर व सरसों में की गई है, जबकि गेहूं, जिसे कणक के नाम से भी जाना जाता है, इसके एमएसपी में मात्र चालीस रुपये क्विंटल की ही बढ़ोतरी की गई है, जो कि बहुत ही कम व किसानों में निराशा देने वाली है। पिछले दस सालों में गेहूं में सबसे कम बढ़ोतरी की गई है। सरकार का तर्क है कि गेहूं की बुआई में बुआई से लेकर उत्पादन तक एक हज़ार आठ रुपये खर्च आता है। इससे अब किसान को इसमें जो लागत पर है हंड्रेड परसेंट का फ़ायदा होगा, यानी कि सौ परसेंट मुनाफा होगा। इसकी जो एक हज़ार आठ लागत के बाद जो इसकी खरीद की जाएगी वो दो हज़ार पंद्रह रुपये की जाएगी, यानी कि डबल हो जाएगी। जो सरकार जो आश्वासन दे रही है किसानों को डबल इनकम का। बढ़ाए गए एमएसपी के भाव आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। दो हज़ार बाईस तेईस के सेशन के अंदर रबी फसलों के जो भाव बढ़ाए गए हैं उनकी स्क्रीन के ऊपर आप इसकी पूरी चार्ट में समझ सकते हैं। जैसे कि क्रॉप पहले चना की बात करें तो चना का जो पुराना भाव था, ओल्ड एमएसपी था, वो इक्यावन सौ रुपये था। इसमें जो इसका भाव एमएसपी में जो बढ़ोतरी की गई है वो एक सौ तीस रुपये की की गई है। न्यू नया एमएसपी जो है इसका बावन सौ तीस रुपये रहेगा। सरसों में छियालीस सौ पचास रुपये पुराना इसका ओल्ड भाव था, चार सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बढ़ोतरी की गई है। अभी जो नया न्यू एमएसपी है वो पाँच हज़ार पचास रुपये इसका रहेगा। कैनोला की अगर बात करें तो इसका भी छियालीस सौ पचास रुपये भाव था, चार सौ रुपये की एमएसपी की इसमें बढ़ोतरी की गई है और पाँच हज़ार पचास भाव इसका रहेगा। सूरजमुखी की अगर बात करें तो इसका तिरपन सौ सत्ताईस रुपये पुराना भाव था, ओल्ड भाव था, एक सौ चौदह रुपये की इसमें बढ़ोतरी की गई है। अभी जो इसका नया एमएसपी है वो चौपन सौ इकतालीस रुपये रहेगा। गेहूं की अगर बात करें तो इसका उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये पुराना भाव था, चालीस रुपये की मात्र इसमें बढ़ोतरी की गई है, जिसकी ज़्यादा जो चर्चा चल रही है कि ये बहुत ही कम है। पिछले दस सालों के रिकॉर्ड में सबसे कम बढ़ोतरी की गई है। इसका जो नया भाव है वो दो हज़ार पंद्रह रुपये रहेगा। अगर जौ की बात करें तो जौ का जो पुराना भाव था वो सोलह सौ रुपये था, पैंतीस रुपये की इसमें मात्र बढ़ोतरी की गई है, ये भी बहुत कम है। अभी सोलह सौ पैंतीस न्यू भाव रहेगा, new MSP है जो वो रहेगा। मसूर की अगर बात करें तो मसूर का ओल्ड MSP जो इक्यावन सौ रुपये था, चार सौ रुपये की इसमें बढ़ोतरी की गई है। इसका जो new MSP है वो पचपन सौ रुपये रहेगा। तो किसान भाइयों, ये थी संपूर्ण जानकारी जो नए रबी सीजन के भाव बढ़ाए गए हैं केंद्रीय गवर्नमेंट द्वारा। जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अगर किसी तरह का आप सुझाव हमें देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव ज़रूर दें, या किसी फसल की अन्य की जानकारी लेना चाहते हैं तो भी आप कमेंट बॉक्स में जाके जानकारी ले सकते हैं। हम मात्र दो से ढाई घंटे के अंदर अंदर हर कमेंट का रिप्लाई करते हैं। किसान भाइयों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी जानकारी के साथ। तब तक दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।